जाहिन दोस्तों KBS 2013 के specific English में noun के part 3 को आज हम पढ़ेंगे part 2 में हमने कुछ rules को पढ़ा था और part 1 में हमने इसके परिभासा और इसके प्रकार को पढ़ा था part 3 में आज हम लोग कुछ rules बचेंगे उनको देखेंगे और noun के gender को भी देखेंगे तो rule number 8 जो है वो है कुछ noun जो अर्थ में तो plural होते हैं लेकिन इनके पहले किसी निष्चित संख्यात्मक विसेशन का प्रियोग किया जाता है तो इन noun को pluralize नहीं किया जाता है जैसे pair, hundred, dozen, thousand, million, billion ये तो इनका जो अर्थ वो प्रूरर है लेकिन इनसे पहले जब संख्यात्मक विसेशन जैसे संख्यात्मक विसेशन में हम बता जें आपको one हो गया, two हो गया, three हो गया, four, five, six, seven, eight ये सब जो है क्या है अगर इनके साथ इसका प्रियोग किया जा इनके पहले तो इन nouns को हम pluralize नहीं करते जैसे example देखे लिए I have two hundred rupees only अब यहां हम hundreds नहीं कर सकते क्यों क्यों कि इससे पहले हमने क्या निश्चिस संख्यात्मक विसेशन two का प्रियोग किया है अगर इनके साथ indefinite countable होने पर इन्हें हम प्रियोग करेंगे जैसे dozens of bananas, hundreds of bikes, pairs of shoes जब इनके साथ indefinite चीज़ें हों तो हम इनका प्रियोग इनको प्रियोग करेंगे ठीक है आगे देखते हैं जो next rule है इसका rule no.9 यदि किसी noun के बाद preposition का प्रियोग हो और फिर वही noun repeat हो तो noun singular form में होना चाहिए या noun singular form में ही होता है जैसे दूर क्या है आपका noun है ठीक और इसके बाद लगा है preposition two इसके बाद फिर दूर है तो आप इसको ऐसे डिखेंगे तो यह गलत होगा डूर्स तो डूर्स नहीं कर सकते है यह आपका गलत माना जाएगा ठीक है यह डूर तो डूर होगा ताउन आफटर टाउन आपका noun है अफटर प्रपोजिशन है इसके बाद फिर टाउन आया है तो यह क्या होगा यह आपका singular form में होना चाहिए train after train उन भी noun है यह प्रपोजिशन इसके बाद फिर नाउन आया है same noun आया इसलिए ये आपका singular form में होना चाहिए rule number 10 क्या कहता है common gender noun जो है वो कौन कौन से होते हैं जैसे teacher, student, child, advocate, worker, writer, leader, musician, servant, cousin कल हम लोगों ने cousin के बारे हम पढ़ा था cousin के साथ brother या sister नहीं लगाते है brother या sister नहीं लगाते हैं हम लोगों ने कल पढ़ा था ना जिसे गलत माना जाएगा ठीक, infant, thief, neighbor यह क्या है यह common gender में है ठीक है, next देखते है अब हम पढ़ेंगे noun gender के बारे में rule हमारे 9 थे और हमने 9 बता दिया आप लोगों को साथ हमने बताया था आपके part 2 में और दो बचे थे उन्हें हमने बताया part 3 में अब हम लोग noun gender के बारे में पढ़ेंगे gender को especially चार भागों में बाटना किया है masculine, feminine, common और neuter तो हम लोग पढ़ेंगे पहले masculine gender के बारे में जिसे हम लोग क्या कहते है male gender या जो पूरुसों को व्यक्त करता है जैसे जो पूरुस जाती को व्यक्त करता है ऐसे gender को हम लोग masculine gender कहते है male gender के व्यक्त करने वाले noun को हम लोग masculine gender कहते है मेल का मतलब यहां पर पूरूस होता है ठीक जैसे टाइगर फादर लायन गॉड एट्सेक्टर यह सब क्या है आपके यह सब मेल जंडर है ठीक फेमिन जंडर जो फीमेल यानि महीला व्यक्त को महीला जाती को व्यक्त करता है ऐसे नाउन को हम लोग फेमिन जंडर कहते हैं जैसे टाइगरेस मदर, टाइगर का देखी हो क्या हो जाएगा टाइगरेस, फादर का हो जाएगा मदर, लायन का लायनेस गॉड का गॉड़ेस ठीक, यह सब क्या है यह सब इस्तरी वर्ग को जक्त करते है ठीक आगे चलते है कामन जंडर ऐसे नाउन जो इस्तरी वर्ग दोनों के लिए प्रियुक्त होते हैं उन्हें हम कामन जंडर कहते हैं जैसे चाइल्ड चाइल्ड यह कामन में आते हैं जो इस्तरी वर्ग दोनों के लिए बेबी चाहे बेबी फीमेल हो या मेल हो दोनों के लिए बेबी हम यूज करेंगे टीचर चाहे आपकी टीचर मेल हो चाहे आपकी टीचर फीमेल हो आप दोनों के लिए टीचर का ही यूज करते हैं इसलिए इसे हम कहते हैं common gender नियोटर जेंडर जो ऐसे कुछ निर्जी वस्तुओं के लिए जो noun use होते हैं ना तो वो male होते हैं ना ही female होते हैं उनके लिए नियोटर जेंडर के use हम करते हैं जैसे आपके हो जाएगा copy, book, room, paper, box यह सब क्या है यह सब आपके नियोटर जेंडर ह और यह हैं आपके common gender जिसमें आएगा child, baby, teacher, surveillant अभी हमने पीछे आपको बताया है जैसे यहां देख लीजिए हमने यहां जादा यह sample दिये थे यह देखिए worker, writer आप worker चाहे male और female आप उसको worker ही बोलेंगे writer लेखक चाहे कोई भी हो male या female आप उसको लेखक ही बोलेंगे नेता, leader आप male या female दोनों के लिए यूज़ करते है, musician आप male या female दोनों के लिए यूज़ करते हैं तो common gender की यह सारे example आपके सामने है, ठीक है अब हमनों पढ़ेंगे some important masculine and feminine gender जिनों ऐसे बीना किसी rule की change कर दिया जाता है, जैसे hero का heroine कर दिया जाता है testator का test tricks कर दिया जाता है, bachelor का mate कर दिया जाता है, boy का girl, boy का girl, cock, kahan, यह तो simple है, यह सब आप जानते होंगे drag, cut, duck कर जाता है, drag आपका क्या है यह, यह masculine है, यहाँ वाले देखिए सब masculine है यहाँ वाले सब masculine है, और यह feminine है, ठीक और यहाँ भी, यह masculine है और यह feminine है, ठीक तो bridegroom, दूले को कहते हैं, bride हम दूलान को कहते हैं, gentleman, lady, he, she, husband, wife, lord, lady, nephew, nice, sir, madam, wizard, witch, brother, sister, dog, bitch अब देखिए, कुछ लोग यूज़ करते हैं, जो, bitch को पाली मतलब की pet बनाये होते हैं, लेकिन हम उसे respectfully हम, general वासा में उसे female dog कहते हैं, पर आप English में इसे बीच से ही जानेंगे, ठीक है, female dog भी उसे बोलते हैं, general वासा में आप, हम बोलते हैं, जब हम कोई पालते हैं, वो, bitch होता है, तो मुझसे female dog कहते हैं, ठीक है, तो यह सब आप लोग लिख लीज़ेगा, याद कर लेज़ेगा, दो तीन बार पढ़ लेंगे, तो आपको यह याद हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर कुछ रूल्स हैं, जो masculine noun को feminine noun में change करने के लिए होते ह हैं, जैसे हम यहाँ पर ES जोड के हम बना सकते हैं, जैसे कोई भी हो, उसके बाद आप ES जोड देजिए, masculine noun के बाद, वो feminine noun बन जाएगा, जैसे author के बाद आप ESS जोड देंगे, authorist हो जाएगा, host के बाद ESS जोड देजिए, hottest हो जाएगा, hostess हो जाएगा, ठीक है, जो मेज masculine gender बन जाएगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ और rules हैं, जिनने आप समझ लीजी एक बार, masculine gender के कुछ, ऐसे सब्द जिनके आंत में कुछ बदलाव करके, EWS जोड जाता है, जैसे अभी यहाँ पर था, आप कुछ बदलाव नहीं कर रहे तो आप direct EWS जोड दे रहे थे लेकिन यहाँ पर आप कुछ बदलाव करके, EWS जोडेंगे, तब आपका feminine noun बन जाएगा, जैसे actor में आपको क्या करना होगा, पीछे के दोनों सब्द, O और हटा के, actress इस तरह बनाएंगे, benefactor का आप benefactor ऐसे बनाएंगे, hunter का hunters, prince का princess, इसमें आप E को हटा के जोड सकते हैं, कुछ बदलाव करेंगे, उसके बाद आप डायट जोड देंगे, तो वह masculine gender बन जाएगा, जिन्हें आप देख लीजेगा, यहाँ पर, इसमें देखिए, emperor है, तो direct आप इन तींच को हटा के, impress पीछे कितने हटा के, फिर आप R, EWS जोड देंगे, impress हो जाएगा, governor का governance, duke का आपने पढ़ा है, एक पार्ट और है, आपको नाउन का नंबर पढ़ना है, जिसे हम हिंदी में वचन कहते हैं, singular और पुलर के बारें पढ़ना है, उसके बाद आपको हम नाउन के कुछ क्योस्टन देंगे, कुछ क्योस्टन कराएंगे, और उसके बाद आपको नाउन का चाप्टर कतम हो जाएगा, उसके बाद में नेक्स चाप्टर स्टार्ट करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार